इसकारिक्रम के पुनियार्जक हैं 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 से हमें लाभानवित करें पुनियार्जक्रम के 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 पुन भी करम रख सकते हैं लेकिन इसका एक कारण अगर हम चाहें तो इस तरह से वैक्षाइद कर सकते हैं क्रोध मान माया लोग इस चार विकारों को जब तक हम बिनस्ट नहीं करते हैं तब तक जीवन में सद्ध की उपलम्दी नहीं होती हैं और इस सद्ध को भलवान बनाए रखने के लिए हमें सैयम तब त्याग चाहिए और उसी हिसाब से जब बेक्ति सर्वस चाहता है तो अकिन्चनत्त की अनभूती करता है तभी वह ब्रह्मा शुरूप आत्मा में दीन होता है कशाओं के शमन के अपेक्षा से चार धर्म उसकी उपलब्धी के रूप में सद्ध है और उस कशाओं के शमन के शाधन के रूप में सैयम तब त्याग और आकिन्चन नहीं उसकी उपलब्धी के रूप में ब्रह्मा ऐसा हम कह सकते निवेदन है पूजी शुलक्सी चिद्दूप सागली महराज के चरणों में कि अपने प्रश्ण के माध्यम से हमें भी भूधी की प्राप्ति करा है पूजी मुनी द्वय के चरणों में बारांबार नमस्तू महराज जी टीवी चैनल्स पर कुछ कारिकरम दिखाए जाते हैं जो अपरादिक केस जो रियल होते हैं वो दिखाए जाते हैं उनमे अधिकतर होते हैं पारवारिक संबंदों में जो अपराद हुआ हो उनका तो महरा जी लोगों में वैसे ही आपसी संबंदों में विश्वास की कमी होती जा रही है तो ऐसे कारिकम इसको देखने से क्या प्रुफा पड़ेगा और देखना चाहिए कही नहीं कैसा मैं तो करता हूँ जिन बातों में नकारात्मक्ता बढ़ती है उन से दूर रहना चाहिए चाहे वो टी बी के सीरियल्स हों कारिकम हों या और कुछ हो मुझे नहीं मालूम ऐसा कौन कौन सा कारिकम है आप बता रहे क्राइम पेट्रॉम इस सब चीज़े करने का नकारात्मक शर होता है कई लोग ऐसे चीज़े देख करके उस तरह के अपरादी भी कर बैठते हैं और फिर कई लोगों के अंदर इन सब चीज़े को देखने से नकारात्मक्ता की वर्द्धी होती है एक दूसे का विश्वास कम जिससे चित्त कलुसित होता है उसे दुस्रुती कहते है ऐसे द्रश्यों को देखना और ऐसी बातों को सुनना एक प्रिकार का अनर्थ डंड है जो हमारे जीवन के लिए महा अनर्थ कर है इसलिए इससे पूरी तरह बचना ही जाए निवेदन है पूजी छुलक्षी समाधर सागर जी महराज के चड़नों में कि हमारी ज्यान व्रदी है दू अपना प्रश्न परेश्यत करें मुनिशी चड़नों में नवस्तू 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 माराजी जब लोग विवार देखते हैं तो आपस में बाते करते हैं कुछ भी होता है तो कुछ सदू सुनते हैं जिए जानवर है तू गधा है यह तू इस प्रिकार से सब्दू सुनते है माराजी तो बर्तमान में जो चार गतिया मर्या बता ही गई है तो एक ही बैक्ती मे एक परियाय में चारो गती किस प्रिकार से घटेंगी? सवालें करें, नोस्त माराथ चुछ एक ही परियाय में चारो गती कैसे घटेंगी? मनुष्य की प्रजाती एक ऐसी प्रजाती है जिसमें सब घट सकता है समझ गया? वो देवता भी है, राक्षस भी है, नार्की भी है और जानवर भी है, मनुष तो है अब मैं आप को बता देता हूँ मनुष कब मनुष रहता है, कब देवता बनता है, कब जानवर बनता है और कब राक्षास या नार्की बन जाता है भारत्री हरी ने चार प्रकार के मनुष्य के इस्तर वता है सबसे पहला है जो सबसे निचला इस्तर है जो वेक्ति केवल स्वाहितों का ध्यान रखे और परहितों की घोर उपेक्षा करे वो राक्षास है जो स्वाहित के लिए परहितों को बाधा दे वो जानवर जो केवल स्वाहितों की पूर्ति करे पर का अहित ना करे वो मनुष्य है और जो परहित के लिए स्वाहित को ट्याग दे वो देवता अब ये सुबह से साम तक में सब प्रकार के संसकरन हमारे अंदर प्रकट हो जाते हैं कभी हम देवता बनते हैं कभी मनुष्य है कभी जानवर तक अभी राक्षा से राम आप कुछ भी बोल दो लेकिन हमारे काम हमारे चेतना के इस्तर को प्रकट करते हैं इसलिए अपने चेतन इस्तर को अच्छा बनाए रखने के लिए हमें अपने भीतर के दिबश रूप को सतत उदगाटित रखना चाहिए एक शामी पूरवाग निवेदह ने पूज ऐलक्स्री निजानन सागाटी महराज के चाड़ू में कि अपने प्रशन के माद्यम से हमें भी बोधी की प्रापति करा है नमौस्त पहर जी सास्तों में आता है कि पूजा कोटी समम स्तोतम स्तोथ कोटी समम जपहा करोरों पूजा करने से बराबार फल लाई एक बार इस्तोत पाथ करना है प्रवेशन ना है कि जब देनी की बिधि क्या है और जाप मंत्रों का अपने जीवन बाता वरन, मनपर क्या परिभाब परता है आपने इतना अच्छा सवाल किया है इस सवाल में एक बार और बढा देते है इसके अगले चरहने को जब कोटी समम छमा तो जब करने का भी जंजट नहीं छमा धर लो और मन में छमा आगई तो ना तुम्हें पूजा करने की जरवत ना इस्तोत पॉलने की जरवत ना जाप करने की जरवत अब महराज जी को जब की बात करनी है तो मैं आपको जब की ही बात बताऊँगा पर इनने इतना जब के सवाल किया है कि बिस्तार से करूं तो पूरा सत्र चला जाएगा ये पूरा प्रवचन का विशे है लेकिन हाँ हाँ कही दिन के बाद इनकी तो इनके प्रशने नहीं होते प्रशने माला होते है ना अभी मैं बहुत संछेप में बताता हूँ ये बात सही पूजा से इस्तोत और इस्तोत पाट से जाप का फल अधिक है क्यों पूजा की एकागरता से इस्तोत्र की एकागरता अधिक होती है और इस्तोत्र की एकागरता से जप की एकागरता अधिक होती है जप सब्द में दो अक्षर है जप और प जकारो जन्म विच्छेद है पकारो पाप नास जन्म पाप बिनास आए जप इती उच्चते जकार से संसार का बिनास होता है जन्म का बिनास होता है और पकार से पाप का नास होता है तो जन्म और पाप को जो बिनस्ट कर दे उसका नाम जप है तो जन्म को भी नश्ट करें, पाप को भी नश्ट करें, वह जाप है और ऐसा जाप प्रते की वेक्ती को नेमित करना चाहिए अब जब क्या है? पहला सवाब जबने का मतलब केवल माला की गुरिया सरकाना नहीं है जब जब करने का ताथवर, जो भी मंत्रों चाहर कर रहे हैं, उसमें अपने मन को रमाना आए आप लोग क्या करता है? इधर उधर की बाते भी हो जाती है इधर उधर अपने प्रतिक्रियाएं भी दे जब चल रहा है जाप तब सार्थक होगी जब आपकी उसमें एका गरता हो तन मेता हो, तब जाप होना चाहिए और ऐसे जाप करो, एक जाप करो, और एक करोर पूजा करो, बराबर आप सोचो कितना बड़ा प्षा है? एक कलोर पूजा से बड़ा एक जाप है, लेकिन वो वाली जाप नहीं जो तुम लोग करते हो अरहन तसिद्द सादू जाए कुत्ता गुड की भेली खाए है नहीं कहावत, आचाहिए महराज बहुत अच्छे से सुनाते है इसको वो जाप नहीं हाँ तो जाप कौन सी जिसमे मन रमे वो जप है तो मन को रमाओ एक आगरता पुरुवा करो और जप ऐसी जगा में बैठकर करे जहां किशी प्रकार का ब्याओधाल ना हो समझ कि एक आंतिस्थान में जहां किसी तरह का डिस्टर्वेंस नहीं है वहाँ जाप करो और जाप करते समय दुनियादारी की बाते आ रही है तो वो एक करोड की पूजा वाली जाप नहीं है इमानदारी से बोलो जब जब करने बैठते हो तो जब में मन लगता है कि दाल कड़ी में रहमन घूमता है क्या होता है एक विक्ति ने का मराज जो बिचार दिन भर में कभी नहीं आते हो जब के टैम में आते है उसे बोला अपना अनुवब होता है महराच जी जब मैं दिन भर के अपने कारियों को भूल जाता हूं ना तो जब करने बैठ जाता हूं जितने काम भूले वे होते हैं सब जब के समय में याद आता है तो वो बात ठीक नहीं है जब में मन को रमाना और जब आप अपने मन को जब में रमाएंगे तभी अपने जीवन में कुछ अच्छा कर पाएंगे सोहम के जाप को अजपा जाप कहा है स्वास लेते समय सो और छोड़ते समय हम अंकार के नात को भी कई लोग अजपा जाप के रूप में करते हैं तो यह जप है जप की अपनी महिमा है हर विक्ति को नीमित जप करते रहना चाहिए कारिकरम को आगे बढ़ाने के लिए मैं आमत्रित करता हूं ब्रमचारी अशोग भाईया जी हाँ बंदू हम इस कारिकरम को आगे बढ़ाएं आपको पूछना और गुडायतन परिवार से जुणने वाले दानदातारों के नाम की घोशना आपके बीच करें उसके पहले देश और दुनिया के लोग महरासरी के आसीरवाद की प्रतिक्षा में बैठे हुगे हैं तो दोनों हाथों को जोड़िएगा आप सभी लोग आपके लिए भी मंगल आसीरवाद मिले और आपके माद्दम से देश और दुनिया में इस कारिकरम को देख रहे सभी लोगों के लिए भी मंगल आसीरवाद मिले हमारासरी नमोस्तो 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 इच्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष से जुड़ते हैं अपनी चंचला लक्षमी का सद उपयोग करते हुए हमारा अनुरोभ है कि अगर आप अभी तक गुणायतन से नहीं जुड़े हुए हैं तो ये आपके जीवन का सर्व स्रेष्ट श्रमय है सास्वत सर्व स्रेष्ट छेत्रपत दान देने के लिए और से पहले उनके नामों की घोष्टना कर रहे हैं अगर आप यहां पर उपस्ते थें तो अपने इस्थान पर खड़े हो करके महारा सी का मंगल आसीश गरहन करेंगे श्रीमती विद्धित प्रवा महाभीर प्रकासी जैन चांद खेडी जाला बार राजिस्तान से श्रीमती शांती जैन मुझफन नगर से एक बार जोरदार जोरदार कर्टल दोने के साथ दोना का संबान कर दीजेगा निर्माद निधी से जो लोग जोर रहे हैं अगर यहां उपस्ते थें तो अपने इस्थान पर खड़े होके मंगल आसीश गरहन करेंगे स्री विवेक कुमार जैन स्रीमती संजना जैन असोक नगर मद्द प्रदेश से जोरदार कर्टल दोनी सम्मान करें उपस्ते थें तो मंगल आसीश गरहन कर लिजेगा स्री राजेश कुमार जैन स्रीमती सरोज जैन जैसी नगर सागर मद्द प्रदेश से स्रीमती सुनीता समया धरंपत्मी स्वर्गी वीरेंद कुमान समया हिमानसु मेडिकल जवलपुर मद्द प्रदेश से एक बाद जोरदार कर्टल धनिशे सभी का शम्मान कर दें बंदोवाज गुणायतन से निर्मान सार्थी के रूप में जुड़ रहे हैं स्री काजोर्मल पिस्तादीवी जेन विमल सुरेश मनोज रोहित अंस सार्थक आध्या हिर्देया जेन शेदरी अवाला परिवार निवाई टौक राजिस्तान से पधारें मंचपर पधारें आपकी तालिया लगातार बजना चाहिए और आपके सम्मान के लिए मैं यहाँ पर आमद्द कर रहा हूँ चक्रेश जी जेन सतना से पधारें और जो आज गुड़ायतन से निर्मार सार्थी के रूप में जुड़ रहे हैं उनका सम्मान करेंगे बंदो ये बड़ा ही गौरप साली परिवार है चक्रेश जी जेन सतना गुड़ायतन के ट्रिस्टी तो हैं ही आपकी वेटी रिशा जेन ने अपनी पहली सेलरी एक बच्चे के पढ़ाई के लिए समर्पित किये तो जोड़दार करतल दोनी सोज बेटी का भी सम्मान हमें और आज जो गौड़ायतन से निर्मार सार्थी के रूप में जुड़े हैं उनका सम्मान यहाँ पर किया जा रहा है आपकी तालिया अनुवरत जारी रहना चाहिए बंदो आज गौड़ायतन से सूत्रधार के रूप में जुड़ रहे हैं स्री महावीर पिसाज जेन स्रीम महावी पिसाजेन, श्रीमती चंद्र कला जेन, स्री मनीश जेन, स्रीमती पृती जेन, परिंसी जेन, गिरंट जेन, टॉक राजिस्थान से, आईएगा, और आपके सम्मान के लिए, हम बहुती सम्मान पूरवक, यहाँ पर आमितित कर रहे हैं, हम बहुती सरल व्यक्तित के धनी हैं, स्री भूपेंद रेखाजी हूमर, गुणायतन के सिरुमनी संदक्षक हैं, मार्ग दर्सक हैं, और आज जिनका जन्म दिन भी है, तो मैं बहुत सम्मान के साथ आमितित करता हूँ, आपकी तालियां पर्याब कर रहे हैं, श्री महावी प्रसाद जैन, सिमधी चंदकला जैन, सिमधी प्रीती जैन, परिंसी जैन, गरंत जैन, टौक राजिस्थान से, चलेगा मैं यहाँ पर आमित्द कर रहा हूँ, सतिष जी नजा, एड़बुकेट हैं, सिमधी बिनोट जी नजा, सिमधी उश्षा, सिमधी जोती, राजें दासी, समध नजा, समस्त नजा परिवार, ललिट पर से हमारे बीचें, और आज गुरायतन से, शिद्धी कलस के रूप में, गुरायतन से जोड़ रहे हैं, अब प्रितक्षिता आपका स्वभाग है आपके हातों में, कि आप महराज स्री के पावन चारणों में अपनी संकाओं को यहाँ पर रख सकते हैं, और प्रिथम परिश्ण के लिए हम सतीज जी नजा, ललिट पुर से एड़बुकेट सतीज जी नजा, पिर्थम प्रिश्न, उसके बाद में तैयार रहेंगे परियांस जैन इंदॉर पुतरीन को तु भले पुतर कीने तुही कल्प ब्रक्षम, तुही काम इन भक्ती को हम किस आसाय में महाराजी यह हमारी संका है देखो यह जो बाते कही गई है पहली बात तो यह किसी आचायर के नहीं है यह किसी कवी के दौरा रचे गई और यह बात बिलकुल सही है कि भगवान कुछ नहीं देते पर भगवान की भक्ती से हमें सब कुछ मिल जाता है यह केवल बहवार में कहा जाता है कि भगवान ने दिया लेकिन मिलता है हमारे पुन्य के संयोग से और पुन्य का संयोग बनता है हमारी भक्ति के बल से उधारन के लिए मैं आपसे कहता हूँ कोई विक्ति फटे हाल हो दाने दाने को महताज हो अरवह अपने किसी प्रियात्मी विक्ति के पास जाए जो धन्ना सेट हो उसके समख से जाकर अपनी विथा कथा कहे और शामने वाला कह दे अरे तू तो आज भी समराट है विकारी क्यों बरावा है तेरे पास तो आज भी करोडों की निधी है तू परेशान मत हो जा अपने घर का दक्षिन को ना कोद भंडार भरा है और आप गए दक्षिन को ना कोदा और थोड़ा ही नीचे गए बड़ा खजाना मिल गया अब क्या बोलोगे क्या बोलोगे शीदे सामने वाले के चन्द में आओ लया आप ने तो मेरा उधार कर दिया आप ने तो मुझे तार दिया अरे किया है आप ते मुझे माला माल कर दिया, मैं तो फटेहाल गंगाल था, आप ते मुझे धन कर दिया, अक्षय निदी पर दान कर दी, अनने दिया, अनने दिया, माल तो पढ़ा था, पर मुझे पता नहीं, अरे मैंने कुछ थोड़े दिया अरे आपने नहीं दिया होता तो अपने अन्य संपत्तियों के साथ इसको भी बेश दिया होता तो क्या मेरे पास बचा होता ये तो आपकी ही क्रिपा का सुफल है कि आज मैं माला माल हो गया तो बस यही भूम का भगवान की है भगवान कुछ देते नहीं पर भगवान से हम वह प्रेड़ना पा जाते हैं और जब उस प्रेड़ना से हमारे जीवन में कुछ भी उपलब्धिया घटती है तो हमारे हृदय में जो उनके पती भगती है वो हमें कृतग बनाकर प्रेड़न करती है और उस गार निकरते है भगवान यह आपकी कृपा का फल है यह आपने दिया है यह आपके आशिरवात का फल है यह बोला जाता है बोलना भी चाहिए पर मांगना नहीं चाहिए समझ गए शदी प्रियांश जैन इंदोर शुरोमनिशन रक्षक गुनायतन आगे तयार रहेंगे स्री भूपेंद रेखा जी हुमर मंबई शुरोमनिशन रक्षक गुनायतन महराच्छी के चार्ण में मेरा त्री बार नमोस्तू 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 महराच्छी मेरा प्रशन यह है कि आज जैसे हम लोग तिरस्थानों पर जाते हैं जैसे हम लोग तिरस्थानों पर जाते हैं तो आज कल वहाँ पर यूथ बहुत कम देखने को मिलते हैं और जो नई जनरेशन है जैसे मेरी तीन च्छे साल की बिटिया है तो आप उनको किस तरीके से हमारे परिवार में ऐसा माह करें कि वो भी बढ़ों के अपनी मर्जी से बोले के हमें वे तिर्शान पर जाना है महाराजी से मार्ग दर्शन दीजिए यह बहुत अच्छा सवाल क्या है नई पीधी को हम धर्मस्थानों और धार्मिक्ताओं से किसी प्रकार जोड़ें देखें सबसे पहली बात तो यह है कि हमारी जो नई पीधी के लोग हैं उन्हें हम इस तरह से प्रेरिद करें कि उनके इदर्मिक कारियों के प्रति एक सभाविक उत्साहा प्रकाट हो जागा उन्हें समझ में आए कि धर्न और धार्मी कारियों की महिमा क्या है ये चीजे जब समझ में आजाएगी तो उसे ज्यादा प्रेड़ित करने की जरुबत नहीं है मुझे याद है सन दोहजार आठ के एक जनुवरी को जब मैं हाँ बंदा कर रहा है तुम्हारे इंदाओर का ही एक युवाया पहली बार सम्मेच सिखर आया था वो मेरे साथ बंदना कर रहा है उसने मुझे से कहा महराज 28 वर्ष की उम्र हो गई पर जीवन में आज जिस वरकार के सुक्यन भूती हुई वैसी कहीं नहीं है मैं बड़े-बड़े हील स्टेशंस में गया भारत से बाहर भी गया जब लोग मुझे कहते थे कि सिखर जी जाओ तो मुझे लगता था माँ क्या रखा है पर महराज जी यहां आने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत देर कर दी कि यहां तो मुझे सुरू से आना चाहिए उसे एक बात और जोड़ी कास्त मेरे माता पिता मुझे बच्पन में यहां लाए होते तो आज जिस प्रकार की पीरा मेरे में मन में आ रही है वो नहीं होती अब मैं हर वर्स यहां आऊँगा क्योंकि यहां एक अलग प्रकार के आनन्द की अनुभूती हो तो पहली बात माबाप को चाहिए कि बच्चों को छोटे पन से ही बंदना कराए इस तीज की महिमा बताए खुद बंदना करे और बच्चों से बंदना कराए बार बार बीच बीच में लाते रहे ताकि बच्चों का उत्साह जगे आनन्दित हो जिन बच्चों में बच्चपन से रुजान बढ़ जाता है बड़े होने के बाद उनको बोलानी पड़ता वो माबाप फिर बच्चों को नहीं लाते बच्चे माबाप को ले आते है तो वो चीज़े होनी चाहिए अगर ऐसा उत्साह बढ़ा दिया जाए तो सब ठीक होगा दूसरी बात तीर छेत्रों में कुछ आधार भूत विवस्ताएं भी होनी चाहिए जिससे आज की नई पिढ़ी सहज रूप से आकरिष्ट हो सके क्योंकि आज के पिढ़ी का जो जीवन इस्तर है वो बदल गया है जीवन सहली परिवर्ती थे लाइफ इस्टाइल चेंज हो गई तो उन्चीजों को बहुत जल्दी एड़ेस्ट नहीं कर पाते तो हमें उसके लिए उसके अनुकूर वातार बना कर तीर्थों के प्रती आकरसन उत्पन्न करना चाहिए जिससे वे खीचे चले आये और फिर उने कहना नहीं पड़े आज तुम लोग भी आये हो तुम लोग भी युवा हो मैं तो देखता हूँ बहुत युवा है और एक विशिस्ता मैंने देखी अन तीर्थों को छोड़कर सम्मेज सिखर जी में मुझे तो लगता है हमारी समाज का हर वर्ग उत्साहित हो करके आता है और इसकी एक सबसे बड़ी वज़ा यह है कि बाकी तीर्थों में एक आद दो वेक्ती जाते हैं ज्याधा से ज्याधा परिवार जाता है पर सम्मेज सिखर में तो पूरा का पूरा कुनूबा आता है यह सब से रहे सौ दो सो तीर्थों का जत्था आता है यह जो प्रक्रिया है बहुत अच्छी है तो भारे प्रश्टे के माध्हम से मैं लोगों को यही संदेश देना चाहूँगा कि आप तीर्थ यात्रा की परिपाटी को बरकरार रखना चाहते हैं तो लोगों में इस तरह का उत्सा बना करें श्री भूपेंद रेका जी हुमन मंबई से सुरुमनी संदक्षक और मार्क दर्शक गुणायतन से और आज उनका जर्म दिन है बंदो अपना सब कुछ छोड़कर के गुरु चर्णों में इस पावन साथ सो तीर्थ पर वो यहां पधा रहे हैं तो एक बार जोरदार करतल दोने से उनका सम्मान किजिए आज की पहली शांत्यार का स्वभाग भी उन्हों ने प्राफ्त किया आपके बाद में तयार रहेंगे ब्रमचारी चित्द्रूप भीया नमस्तु गुर्देव नमस्तु गुर्देव नमस्तु गुर्देव सब मुनी को और प्याक प्राफ्त गुर्देव नमस्तु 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 आदमें नहीं होते हैं और नहीं महां पर कुछ जाना जादा लोग जाते हैं अभी मैं बंदेल खंड के बता रहा हूं मैं बंदेल खंड गया था भी तो महां जाकर कर देखा तो बहुत से खाली मंदिर पड़े हैं खंडर मंदिर पड़े हैं तो उनका तो कोई न देख रहे ह हो रही है ना कुछ हो रहा है तो ऐसी इस विवस्ता में हमें क्या करना चाहिए नए मंदिरों को निर्मान करकर के वो करना चाहिए या जो पुरानी जो हमारी धरोर छोड़के गए हैं पुरानी जो मंदिर हैं उनका निर्मान करकर के उनको इतना अप्लिफ करें कि वो भी इत अच्छी परस्त होब कि नई जन्डेशन वहा जाना की पसंद करें। नमस्तुरूर। पहले तो आज के इस मोके पे मैं आपको आशिर बात दूंगा। कि इसी तरह धर्म ध्यान करते वे आप अपने जीवन के करम को आगे बढ़ाएं। और अपने जीवन के अंत में सलेखना का सौभाग पाकर नर्भा को साथा करें। आपने जो सवाल किया उसके जबाब में मैं एक पशंग बताना चाहूंगा। परंपूज गुरुदेव की जब जबलपूर में थे 1988 में। तो आपका यही सवाल साहू अशोक कुमार जी ने गुरुदेव के समक्ष रखा। उन्होंने अपने सब्दों में कहा कि गुरुदेव आजकल ले ने तीर्थों का निर्मान हो रहा है। जबकि पुराने का जिर्नोधार ज्यादा आउशक है। गुरुदेव ने का हाँ पुराने का जिर्नोधार होना चाहिए। गुरुदेव ने के निर्मान के अपक्षा पुराने के जिर्नोधार में तो पुन्य भे अधिक है। गुरुदेव ने का हाँ अधिक है। उन्होंने का गुर्देव आपके नाम से एक बिग्यप्ती जारी करवा दू कि नए के निर्मान की जगाप पुराने का जिर्नोधार करा sigui कुर्देव ने कहा कुर्देव ने कहा सहूजी करानाया चाहो तो करा दो arest टेकिन मिरते सवाल का जवाब दू करा ना हो तो करा दो पर मेरे एक सवाल का जबाब दो क्या ले बताओ तुम्हारे कपड़े फट जाएंगे तो कितनी बार रफू करबा करबा कर पहनो गए कब तक पहनो उसकी एक सीमा है गुरुदेर ने अपने बात को आगे बढ़ाते वे का पुराने का जिर्नोधार कराओ पर ये मान करके चलो कि केवल पुराने के जिर्नोधार से अपनी पीणों को आगे नहीं बढ़ा पाओगे अपनी संस्कृती को आगे बढ़ाना है तो कुछ ऐसा निर्मान करा जाओ जिसका आने वाली पीडियां जिन्नोधार करा सके मैं सबस्ता हूँ इस प्रशंग में आपके सवाल का पूर उत्तर आगया हम पुराने का जिन्नोधार कराए लेकिन नए का निर्मान जब हम आज कराते हैं तो आने वाले समय में जब सदियों के बाद हजारों वर्स के बाद इतियास लिखा जाएगा तो इस बात का प्रमान बनेगा कि बीश्वी और इकीश्वी सताब्दी में जेन धर्म अपने चर्मोत कृष्ट रूप में था यह दस्तावेज है और पुराने खनर बन चुके जैसे विक्ति की खुम्र होती है वेसे ही सब चीजों की खुम्र होती है वो तो होंगे उनको भी समाले पर कुछ ऐसा बना दे कि आने वाली पीड़ीयां समाले इसलिए गुर्देव कहते है ऐसा बनाओ जो हजारों वर्स तक टीके ऐसा मत बनाओ कि आज बनाया और 25 साल बाद वो खंडर दिखने लगे इसको मजबूति के साथ बनाओ तो यह हमें अपनी परंपरा को आगे बढ़ाने का एक सबर आधार है इसलिए इसका भी हमें यथा प्रसंग प्रयोग करते रहना चाहिए अब आप मंदिरों के खंढर होनी की बात करें आपने मुंदेल खंड का लाम लिया मुंदेल खंड के तो लगभग लगभग सभी तीर बड़े समुननत हो गए लेकिन हुमर जी मैं आपको गाउं की बात नहीं कर रहा हूं तीर छेत्रों की बात नहीं कर रहा हूं अब तो शहरों के मंदिर भी रान हो रहे है जितने भी शहर है उनके पुराने शहरों के मंदिरों में पूजा करने वाले नगन होते जा रहे है उधारने के लिए जैपूर का जोरी बजार देख लो अब क्यों हो रहा है इंदौर का राजा बजार हर शहर का जो में एरिया Конجस्टेड है अब हमारे समाज के दिल्ली का चांड नी चौक दिल्ली में भी एक बार मुझे बताया था किसे ने कि हमारे कुछ मंदिरों में लोग पूजा करने वाले नी जबकी दिल्ली में इत्ते लोग है उसकी वज़ा क्या है कि लोग अपने अपने पुरानी इस जगास को छोड़कर नए कालोनियों में बसते जारे घर उठके चले गए यही बात बंबे में भी है अब वहा क्या करे तो अब क्या करे भाई इन्ही पुराने मंदिर में पूझा करो जहां तुम बस गए वहां मंदिर मत बनाओ क्यों क्योंकि पुराने को समालना हमारा पहरा धर्म है नया बनाना धर्म नहीं है ऐसा करना ठीक है क्या यह ठीक है अब तुम समय काल के रूरू परिवर्तर है अब जहां तंग गली है ने तुमारी गाली घुच सकती ना पार्किंग की बिवस्ता ना न को बिवस्ता है तो लोग शहरों से कालोनियों में शिप्ट हो रहे है तो जहां सिप्ट हो रहे हुआ धरमध्यान के लिए उनको मंदिर बनाना जरूरी है लेकिन तुम कहीं भी सिप्ट हो जाओ तुमारी निष्ठा इस्थिर होनी चाहिए सबसे मज़े की बात इसलिए अगर मैं कहूं कि तुम कालोनियों में मत जाओ जहां वहीं बसे रहो तो साइद मेरी बात को कोई महत्त नहीं देगा क्योंकि पहले एक कमरे में दस लोग सोते थे अब एक वेक्ती के लिए एक कमरा हो गया अंतर आगे लिए तो यह कहां पुराने सहरों मिलेगा बद्राव हुआ है जीवनिस्तर में तो मैं क्या कहता हूँ ठीक है अगर इसी स्थी पे जाना है तो जाओ पर कम से कम ऐसी बवस्था बना के जाओ कि तुम्हारे मंदिर की पूजा अर्चा होते रहे और मंदिर के आस पास के भवन कहीं ऐसे आद्मियों के हाथ में नचले जाए कि उधर से तुम्हारा गुजर ना मुश्किल हो आज एक बड़ा गलबल हो रहा है कुछ लोग मोटी रखम देकर मकान आप लोगों के खरीद रहे है और वे लोग ऐसे अवांचित गती बिदिया करते है कि उनके कारण उस इलाके से जाना भी मुश्किल होता है जो लोग भी ऐसे लोगों के अपनी संपती सौपते है वो महान पाप के भागी है तुम रूखी रोटी खा लेना लेकिन ऐसे आदमियों के हाथ में अपनी संपती मत सौपना ने तो कल तो तुम्हें मंदिर में जाना मुश्किल हो जाएगा और आज तुम्हारा मंदिर दिख रहा है, हो सकता है कल वो मंदिर न रहकर कुछ और बन जाए इसलिए ये चीजे हमें समयकाल को देखते हुए करना चाहिए हम चाहे जिसको वो चीजे न दे और कहीं भी रहें कम से कम खास आउसरों में हम उशी मंदिर में सारा कारे कम करें अभी भी पुराने शहरों में कुछ जगा है कि जो मरन परन की बात आती है जनम मरन परन वहीं करते हैं ताकि जड जुडी रहती है इह करते रहेंगे तो हमारे पुराने मंदिरों में भी रोनक पनई रहेंगी और हमारा निरवाह भी अच्छा Namaustu Guru Deva कर दो Namaustu Guru Deva, Namustu Ikhami Marat Ji – Ikhami मेरा क्रेशन है कि कोई Guru Deva के पास जाते है अभी हमारे साथ रक्षा बंदन पे इंस्रियनश हुआ को रक्षा बंदन पे सोने की राखी बांधी इनको रक्षा सुत्रे के साब से तो उसका प्राइश्षीत लेना चाहिए या उसको लेके अपने पास उसमें अभी दोश जैसे की अब जोना बढ़ या मेरा तो ले लेके जब कभी ऐसा मुखा है तो मैं एक पशंग सुनाता हू मेरे पास परंपुझ गुरुदेव की एक बहुत सुन्दर तश्वीर थी किसे ने दिया था मेरे पास रखी थी एक सज्जन आए कांच के उपर सोने का काम किया वा बहुत सुन्दर इन ग्रिविंग थी एक सज्जन आए जुलेवे थे मुझे लगा योग पात्र है वो से एक बात रखी मुझे गुरुदे मरासरी आचार मराच की तस्वीर आप दे रहे हो मेरे लिए इस सिर्फ सौभागे के च्छन और क्या होंगा लेकिन मुझे बड़ी दुदा और संकोच है आप ये तस्वीर दोगे तो मुझे अपने घर में इस तस्वीर को रखने के लि अगर मेरे पास से ले जा के कहीं इधर उजर डाल देते तो भी अच्छा नहीं होता एक अपराद हो तो पहली बात तो साधू का कामी नहीं राखी बादो संकल्प के बंधन में बंधो साधू के सवक्ष आप बंधो साधू से राखी क्या बंदो आज कर परिपाटी चल पड़ी और अगर कहीं ऐसा प्रशंग आजाए हाथ जोड़ो नमरता से को महराच आपका अशिरवाधी परियाप्त है और उसको वहीं उतार के रग दो कभी इसा हो जाए वहीं उतार के रग दो किसी और के काम में आ जाएगे हम इसलिए इसको नकाद नहीं रहें कि ये ठीक नहीं है हम इसलिए इसे अश्विकार कर रहे है कि ये मेरी मर्यादा के बाहर है कहने में कोई हानी नहीं है तो पहने उसमें किया है कि गुरू की अवग्या अवग्या नहीं करना, नम्रता से बात करना है, महराज आपका अशिलवाद ठीक है नहीं, आपने दिया ठीक है, आप और किसी को दे दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, मैंने आपको दिया, मैं उतार के ही रख दे रहा, इत्ता करके ताला जा सकता है, नमस्ते बुझा, ब्र उन्हराजर जी प्रश्ण भी है, और प्रश्ण के साथ मन की कुछ पीडा भी है, हम लोग अलग-अलग इस्थानों पर विदिविधान करवाने के लिए जाते हैं, कारेक्रम किसी परिवार का व्यक्ति-गद्ध भी होता है, और सामाजिक भी होता है, तो बोलियों के माध् परिवार का चयन किया जाता है और व्यक्तिकत होता है तो अनुष्ठान करता है परिवार ही होता है एसे में जब मंदल विधान पर श्रीफल आदी चड़ाना हो अर्ग चड़ाना हो या समापन पर हवन की क्रिया करना हो तो जो मुख्य पात्र आदी के परिवार की नव पूतियां होती है या जो नई उम्र की बहुए होती है उनका परिधान विशेस वो सलवार सूट में आकर मंडल विधान पर सारी क्रियाएं करना चाहती है या उनके साथ छोटे बच्चे होते हैं तो उनको डाइपर पेहना कर लाते हैं उनके साथ मंदिर में बेटते हैं फिर वो सारी मांगली क्रियाए करना चाहते हैं बालों को बाधने का तो ट्रेंड खतम हो चुका है खुले बालों से सारी मांगली क्रियाए करना चाहते हैं हम यदि नकारक में कोई इस प्रकार की क्रिया करते हैं लगता है कि भहिया जी बहुत ज़्यादा कड़क है या विहवारिक नहीं है हम उनसे क्रिया करवाते हैं तो ऐसे लगता है कि धर्म के विपरीद जा रहे हैं तो ऐसे में हम लोगों का करते वे क्या होना चाहिए और क्या इस प्रकार से क्रिया करना और करवाना डोनों आगम के संगत है क्या देखिये बहुत ही गंभीर बात आपने उपस्थित की सबसे पहले तो सला में ये दूँगा जो बिधी विधान के करता है चुकि उनके साथ टाइटल लगा है बिधी विधान करता विधान आचाहिए तो उन्हें बिधी विधान का देहान रखना चाहिए उसमें विधान स्विकार नहीं करना चाहिए हमारी प्रात्मिक्ता है हम किसके लिए आए बिधी विधान के लिए आए और बिधी विधान करता ही यदि विधी विधान को गोन कर दे तो मामला गलवर हो जाता है अब रहा सवाल ऐसी सितिवे हम क्या करें सबसे उत्तम तरीका आउजन से पूर आउजको को बोल दे कि हमारी ये विवस्थाएं है इस तरह की विवस्था के साथ ही आप आईए हमारे ये परिधान होंगे और खुले बाल से एक बात मैं आप सबसे कहता हूँ किसी भी धान्मी करुष्ठान में खुले बाल नहीं रखना चाहए इस स्रियों के लिए ऐसे भी sexual है खुले बाल नहीं रखने का इस तरियों के खुले बाल के दो दो involved बताये है और दोनों ही दोनों में एक तो बहुत खराब बज़ा है जिसका उलेक में नहीं करूँगा और दूसरी वज़ाबा है जब द्रॉपदी ने अपने बाल खोले थे जब वो कुछी संकल्ब से बन जाती है तब इसके अलावा और कोई दी पर आजकर आप लोगों का जो ट्रेंड है बहुत गंदा ट्रेंड है ऐसे खुले बाल वाली स्ट्रियों के लिए जिस तरह के सब्द लिखे गए है मैं अपने मूँ से कहना पसंद नहीं करूंगा लेकिन ये बिल्कुल उचित नहीं है कम से कम धालिमिक क्रियाओं को करते समय अपने बालों को बांध कर रखना चाहिए पूजा अलुष्ठाल आदी क्रियाओं में खासकर हवन आदी क्रियाओं में ऐसा लिखा एक बाल भी आपका हवन कुंड में गिर गया तो कुष्ट जैसा रोक तक हो सकता आप सूचो अगर सास्त्र में लिखी बात तो कोई उपेक्षा आप करोगे तो नहीं बाल नहीं बांधना है तो कोई बात नहीं छोटे बाल रखो कटिंग करके मुंडन कराओ के सुछ पर बड़े है तो उसको बांधना जरूरी है ये एकदम ध्यान रखना ऐसा लिखा है कि हवन करते समय अगर बाल गिर जाए को लिखा है कि नहीं तो इन बातों के उपेक्षा करिएगा तो आपका पुन्यचीन होगा जितने भी मांगलिक अनुष्ठान है उनको बिधी विधान से करो हम इसमें डेल न दें इसी तरह छोटे बच्चों वाला मेटर है अब इसमें दो बातों को हमें ध्यान रखना बिधाना चार सबै से पूर निर्देशन दे दे और समय पूर निर्देशन दे दे तो जो भी आयोजख है वो उसका पालन करे लेकिन कई बार क्या होता नई जनरेशन के लोग जिनका ज़्यादा रुजान नहीं माबाप ठेल ठाल के जिनको लाते है वो अचानक आ जाए और उसको आपने कडाई से डाट दिया या निशेद कर दिया तो वो फिर धरम से दूर हो जाते हैं तो वहां हमें बहुत कुसलत से काम करना है उनको माइक से कुछ ना बोला जाए क्रिया करते वक्त कुछ ना बोला जाए क्रिया कर चुकने के बार भीरे से बोले ये चीज आपने जो किया आज आप सूट पहन के आई अगर साली पहन करके आती तो आपको सचा लाव मिलता आपका काम अधुरा उनसे बोल लोग फालो करेंगे, अगर उस समय नहीं बोलोगे, बाद में बोलोगे, तो लोगों को दिक्कत होगी, फिर एक दुबजा है, नई पिढ़ी की महिलाएं, नवयूतिया, जिनके दूद पीचे बच्चे, उनके मन में होता हमारा ये पारिवारी का नुष्ठान है, अब बच् को संभाले, तो पूजा से बंचित हो जाएं, और पूजा में आएं, तो बच्चों का कैसे संभाले, तो उस समय हम क्या करें, तो उस समय उनको बोले कि देखिया, आप लाब ले लेकिन उसकी एक शीमा रखे, डाइपर के साथ बच्चों को लाते हैं, फ्रेश डाइपर ब कि आपकी भाव की सुद्धी हो, बच्चों पर अच्छे संसकार बनें, और आगे चल करके काम करें, सिथिलता उचित नहीं, पर क्या बताएं, आज जिसके हाथ में प्रतिष्ठा पराग आगई, प्रतिष्ठा पुष्प आगई, वही प्रतिष्ठा चार बनें गया, जिस करना चाहिए, केवल बक्ता को देखकर उसे बिधी वधान करता मानने का, भ्रम नहीं पालना चाहिए, सही तरीके से कीजिए, और आप लोगों से भी कहता हूं, इसमें ढील मत दें, ना दें, लेकिन थोड़ा बहवारिक रूप से, सीधा सीधा इस्टेट फारवट कह देन से कई लोग धर्म से दूर हो जाते हैं, हमारा उदेश धर्मा प्रभावना का है, आप प्रभावना नहों, आज करके जितने भी नई पिढ़ी के लोग है, सब एमेंसीज में काम करने वाले हैं, बाहर पढ़ने वाले हैं, उनको हमें मोटीवेट करना चाहिए, और मैंने ए दूरत चीजों का एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्यों नहां सम्झा के काम पे नमुस्ता प्रम्चारी गौरभ बैयेश संग्भिया स्रम्दान अध्गरगा बीनवार आजमेर, और इसके बाद में तयार रहेंगे, शिमधी चंदकला जी पाटनी राची, महरज श्री के चड़ उपक्रम दिया, जो हद्करगा के नाम से पूरे देश में जाना जाता है, महरज जी पर एक पीड़ा होती है, कि जब भी हद्करगे की बात आती है, तो लोगों को ये लगता है कि हद्करगे में मात्र कपड़ा बनता है, उस कपड़े के माध्यम से कौन-कौन से जैसे एक किसान को वेकल्पिक रोजगार मिल रहा है, गाउं से पलाया रुक रहा है, सक्षम, सक्षम के माध्यम से अक्षम जो है, वो सक्षम बनते चले जा रहे हैं, तो महरज हम ऐसा क्या करें, जिससे लोगों तक ये जानकारी पहुँचाए, कि यहां मात्र वस्त्र का निर्माण नहीं होता, आत्म दिवर भारत के लिए जो जो योजना है, लोग सात्विक्ता से जुड़ रहे हैं, ये सारी बात उन तक पहुँचे, तो हमें क्या करना चाहिए, महरज है, तिक ये आचायर महरज की बली दूर दर्शी सोच का परिराम है, गुर्देव ने बह समरिद्धतम राष्टों में एक माना जाता था, जिसे सोने की चलिया के रूप में जाना जाता था, उसमें हमारी टेक्स्टाइल इनस्ट्री की बहुत बड़ी भूमका थी, गुर्देव ने उसी बात को समझ करके इसे आगे प्रवर्तित करने का उपक्रम किया, और उसमे यह जो युवा देख रहे हैं ब्रहमचारी, एक आर्किटेक्ट है और दूसरे, संस्कृत में भायाने गोल्ड मेडल, सब उच्च शिक्षा संपन, MNC's की नौकली छोड़कर ऐसे कार में लगे हैं, केवाल इसलिए कि हम भारत को आगे बढ़ा सके, अहिंसा की करा सके, इसके पीछे छिपेवे सभी दिष्टिकोन को हमें लोगों तक पहुचाना चाहिए, जो बाते अभी यहां कही गई, वो बहुत अनुकरनी हैं, और इही बातों को ध्यान में रखते वे यदि आगे बढ़ा जाए, तो बहुत अच्छा परिणाम आ सकता है, हमें अ अजमेर में जब आपका सन 2016 का चातुरमास संपन हुआ था, बहुत अच्छी उससे प्रभावना अजमेर शहर में हुई थी, और आपके चातुरमास के बाद समाच गुरू जी के पास नेवे दिन करने के लिए गया था, कि हमारे यहां भी आपके आशिरवास से कोई प्रकल प्रारम होना चाहिए, तो सन 2016 से और आज 2023 चल रहा है, और गुरू जी ने 6-7 वर्षों के बाद, अब हमको अजमेर में हतकरगा प्रारम करने के लिए आशिरवात दिया है, पूरी मैतरी के नाम से, और ये हम लोगों के लिए बड़ा आश्चरे है, और गुरू जी की क्या इतने समय के अंतराल के बाद, अब स्वताही गुरू जी ने उसके लिए बड़ी प्लेड़ना दी है, और आशाशी का पूरा भाव है, कि समस्त समाज के सहयोग से, वो कारे वहां पर संपन होना चाहिए, तो महरा जी गुरू जी ने जैसे इतने वर्ष उसमें लगा दिये कि क्या उनकी दूर दरश्टी रही की, सबसे पहली बात तो यह तुम लोगों के लिए बड़ी प्रशनता का विशेह और सौभाग का दियो तक है, कि कम से कम गुरू देव की दरश्टी में अजमेर आया तो, अब गुरू देव की क्या दूर दरश्टा रही होगी मुझे पर मैं इतनी ही बात जानता हूं, जब तक संयोग अनकूल नहीं बनते तब तक परिणाम अनकूल नहीं है, अनकूल संयोग जब आता है, तभी परिणाम अनकूल आते है, अब संयोग अनकूल आ गया, गुरू देव की कृपा आप लोगों पर बरस गई, तो जब गुरू गुरुदेव की कृपा अप लोगों पर बर्सी है तो अजमेर समाच की जिम्मेदारी बनती है कि उसे साकार करके दिखाए और ये अजमेर समाच इस बात को प्रमानित करें कि हम गुरु वचनों का कितनी प्रतिबधता से पालन करते हैं और जैसा गुरुदेव ने भाव में रखा भाव रखा है हम उससे बढ़ करके काम करेंगे मैं सारे अजमेर की जैन समाच को इस मंच के माध्धम से संदेश देना चाहता हूं कि अगर ऐसा कुछ है सब एक जूट होकर रूप रेखा बनाईए और गुरु चरनों में जाकर के कहिए गुरु देव आपके लिए आपने अगर हमारी समाच को इस योग समझा है तो हम लोग उसमें कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे बढ़ चर करके हम लोग ने गुरु जी के सामने एक भावना और रखी थी कि हम जब भी उसका उदगाटन करेंगे आगे विस्तार रूप में तो वो आपके ही चरन सानिद में करेंगे और उसके लिए गुरु जी ने बड़ी प्रसंदा रखी दी यह और अच्छी बात अगर यह साकार हो जाए तो इससे अच्छी बात क्या श्रीमती चंकला जी पात्नी रांची और आगे श्रीमती अनिता जितन सेथी हाट पिपलिया ओं बाहर वाले को दो हाट जाने वाले अनिता जितन जी सेथी हाट पिपले सीगर्टा के साथ माइक बिजवा दें और इसके बाद में तयार रहेंगे संजीव जी प्रिचंडिया अलिगर नमोस्तु माराजी नमोस्तु आज छुलक सुभग सागर जी माराज के केशलोश का पाढ़ने का सोभाग्य मि नहीं देगा ये कहां तक उचीते अच्छी बात है अग जो लोग ऐसा कहते हैं कि ऐसे ही करते रहोगे तो घर में कोई लड़की नहीं देगा तो बुल ऐसे कहना वालों की लड़की लाने से अच्छा घर में लड़की नलाना ही अच्छा जीन की ऐसी बच्ची भावना है लड़की को लाकर के का करोगे और निहाल थोड़ी करेंगे बोले हमको नहीं चाहिए लड़की हमारा रास्ता खुला है हमें सोचने की बात नहीं है हमें अपना मार्ग बनाना है मार्ग तहे करके चलना है हमें पता हमें क्या करना है और क्या नहीं करना इसलिए इन बातों को ध्यान में नहीं रखो और उनसे को तुम बोलते हो लड़की नहीं देगा हमारे हाँ तो चल करके लड़की लेकर आएंगे क्योंकि समाज में ऐसे लोगों की संक्या बला रही है अब चौका लगाने वालों की कमी नहीं है लाइन लगी है अधिकतर लोग सोचते हैं महराज हमारे घर में ऐसी वहू आए जो हमारी घर की परंपरा को आगे बढ़ा पाए और बहुत सारी लड़किया खुद ये सोचती है हमें ऐसा घर मिले जहां धर में की परिपार्टी चलते रहे होता है की नहीं होता है बताओ इस सभा में जितनी अभिवाहित ललकियां वेठी है उनमें से कितनी हैं जो चाहती है हमें ऐसा घर मिले जहां सब प्रकार की धर में ध्यान होते रहे तो लहाँ उठाना जितनी अभिवाहित ललकियां है अभिवाहित हाथ उठा अच्छे से उठा डरो नहीं देखो बहुत बनी है कैमरा एक सर्वे हो गया उठा अच्छे से उठा हाथ कैमरा दिखा हाँ यह हो गया एक मेरा हाथ नीचे करो पहले देखो कितनी अभिवाहित लड़कियां अभिवाहित हैं कितनी total कितनी लड़किया जो अभी वाही थे जिनका भीवान इवाओ कितनी है देखो हाथ उठाओ हाँ कितनी है देखो इशका ताथ पर ये है hundred percent लड़कियों ने हाथ उठाया क्या है ये सब मुर्खों की पहिचान है मुर्खता पकट करते है ऐसे लोगों को भावई नहीं देना चाहिए जाहिए आपके पास मेरे पास समय नहीं है आप अपना काम कीजे समाज में आज ऐसे लोगों को कोई स्थान नहीं है ना मिलना चाहिए हमें ऐसे लोगों को महत्त देना चाहिए जो देव, गुरु और धर्म के प्रती समर्पित हो बोलिए परमपूज आचार गुपर्ट सर प्रतीशत गारंटी से निबारण फैमली प्रब्लम, वियपार बिजनिस में नुकसान सगाई शाधी में रुकावट, फसे हुए पैसे डिवोर्स समस्या एवं अन्य समस्याओं के समाधान के लिए एक बार कॉल अभश्य करें मुवाइल नंबर 820-9931-336-97372-02129 ब्रांच हैदरबाद एवं मुंबई www.raajguruastrologer.com जै श्री सरावगी, श्री अनिल सरावगी, श्री रिशब कुमार सरावगी, श्री रिशा सरावगी, श्री उमंग सरावगी, कुमारी पल्लवी सरावगी, एवं श्री शुभम सरावगी, शैली सरावगी, मयंग सरावगी, हर्षिता सरावगी, फर्म सरावगी, उध्योग प्राइवेट लिम्टेड एवम सरावगी ग्लोबल प्राइवेट लिम्टेड शिरी शांतिकुमार सोगानी, शीमती मम्ता सोगानी, प्रियतम मयूरी, रिशव, शिरी सिधेश, नित्या, जितासा, प्रीति आदित्य, जापान निवासी, जैपुर राजिस्थान, फर्म सोग